पुदीना की भी बहुत अच्छी खुशबू आती है और बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मम्मा मैचिंग है ना बिल्कुल, वाह, तभी पहना मम्मा ने ये पीछे पीछे।
ये तो मैचिंग ही हो गई। जसू इसमें हटाता।
हाय रब्बा।
आज की वीडियो में डेडिकेट कर रही हूँ अपने पेरेंट्स को, जो कुछ दिनों के लिए मेरे पास आए और हमने उनके साथ काफ़ी अच्छा टाइम स्पेंड किया। शादी के बाद रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के चलते ऐसा बहुत कम होता है कि हम बेटियों को अपने पेरेंट्स के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करने को मिले। वैसे भी मैं अपने कुछ रिलेशंस को लेकर काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हूँ। सो जब तक वो मेरे पास रहे मैंने उनके कुछ क्लिप्स शूट किए हैं जो आपके साथ शेयर कर रही हूँ।
Hello everyone, welcome back to another vlog.
हाय।
आप देख सकते हैं मैं नहा धो के तैयार हो गई हूँ और ये अभी नहाने जा रहे हैं।
ਤਸੱਲੀ ਨਾਲ ਨਹਾਉਣਾ ਤੇ ਤਸੱਲੀ ਨਾਲ ਸੌਣਾ।
सलीना सोंदा तो अभी सो के उठे हैं साहब, अपना नैप लेके हटे हैं और अभी जाएंगे नहाने के लिए। तो मैं गाइस आज सुबह सुबह तैयार हो गई थी क्योंकि एक्चुअली मेरे पास आज करने के लिए क्लीनिंग के अलावा कुछ काम था नहीं, कम डस्टिंग की है और बस बैठ के मम्मा पापा के साथ गप्पे मारी हैं। आपको पता ही है कि पापा मम्मा आए हुए हैं तो आज कुकिंग का कुछ ज्यादा काम था नहीं। दो दो ब्रेड स्लाइसेस अपने खा लिए क्योंकि आज बन रही है खिचड़ी, जो माँ की दाल और कुल्थी की दाल को मिला के बनती है, बहुत ही स्वाद बनती है और हमारे घर में सभी बहुत पसंद करते हैं। मतलब मैं नहीं बना रही हूँ, वैसे भी ये खिचड़ी मम्मा ही हमेशा बनाते हैं। तो आज तो दो दो माएँ हैं घर में, तो मुझे कुकिंग करने की बिल्कुल भी कोई जरूरत नहीं है। तो आज हम दो माओं के हाथ की खिचड़ी खाएंगे। बारिश करवाने में तो इसको बहुत मजा आता है, फिर तो और फैल जाता है, कहता आप सब जगह ही कर दो, लगे हुए तो मार दो हाथ सब जगह। ये तो और करो, अब करो, अब शुरू किया ना, अब करते रहो। क्या बना रही हो मम्मा?
खिचड़ी बना रहे हैं।
खिचड़ी बना रहे हैं। आज दो दो माओं के हाथ की खिचड़ी खाएंगे हम। खिचड़ी की रेसिपी आज मैं आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। अदरक लहसुन थोड़ा सा काटेंगे, Green chillies हमने कट कर ली हैं, प्याज थोड़ा सा बारीक बारीक काट लेंगे।
हरी मिर्च
तो इसमें पहले तड़का लगाएंगे हम दाल को। ये देखो आ गई यहाँ पे, आ गई यहाँ पे अपना ऑर्डर जमाना है यहाँ पे कि मम्मा अदरक मत डाल,
ये पट दी रगड़ी कर दे, फिर नहीं फिर नहीं आना
रगड़ी कर दो।
कुंडी की
इधर उधर छोटे लिया।
रगड़ी क्या होता है वैसे मम्मी?
नहीं, कुंडी कहाँ है? मतलब मैंने रगड़ देती हूँ।
जसुन बहुत टेस्टी लगती है ये।
Jasmine likes khichdi very much. Bablu Shah subscribers ਪਤਾ ਕੀ ਬੋਲਦੇ ਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਮਦਰ ਇਨ ਲਾਅ ਦਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਰ ਦਾ ਫੇਸ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਬਿਲਕੁਲ ਇੱਕੋ ਜਿਹਾ ਲੱਗਦਾ, ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਭੈਣਾਂ ਆ, ਸਿਸਟਰਸ कैसे हो सकती हैं?
तो कोई सिस्टर है ही नहीं, मैं तो इसलिए मानना है सिस्टर, मेरे तो कोई नहीं आया, मेरे तो चार भाई है।
अब ठीक है, कोई सिस्टर नहीं।
साबुत उड़द की दाल और कुल्थी की दाल को मिला के ये खिचड़ी बनती है। आप भी बनाते होंगे, लेकिन जिन लोगों को ये खिचड़ी बनानी नहीं आती है उनके लिए मैं वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, क्योंकि पहले भी मैं इसकी रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ, तो आप उस वीडियो में चेक कर लीजिएगा।
The जुकाम खांसी सीजन। <laughs> स्टफी, क्या आपकी ज़िंदगी में सोने के अलावा कोई काम है? खाने के अलावा, हमारी जान खाने के अलावा। मेरी आवाज़ जा रही है। मेरी नानी सीढ़ियाँ चढ़ के आ रहे हैं अभी, पता नहीं है कि वो यहाँ आएंगे या नहीं। वो सुबह बहुत ही प्यार से आए मुझे उठाने के लिए, क्योंकि कल मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, तो वो मुझे सुबह पूछने आए कि अब तेरी तबीयत कैसी है, ठीक है तू कुछ लेके आऊँ तेरे लिए। तो ऐसे होता है जब नानी घर पे आई होती है।
स्टफू और दीदी ऊपर क्या कर रहे हैं?
टप्पू
बातें कर रहे हैं,
बातें कर रहे हैं।
ओए मुझे डर लगता है।
कुछ नहीं कहता, ये इतना शरीफ बच्चा है, पता पीछे पीछे
जसू इसनु हटाता
क्या डरना, कितना प्यारा बच्चा है ये,
प्यार ले रहा है वो आपसे, ये प्यार करो
प्यार करने को बोल रहा है।
यार, मैं क्या
खिचड़ी हमारा एक ट्रेडिशनल फूड है और इसे खाने का मज़ा तब तक नहीं आता जब तक घी इसके ऊपर पूरी तरह से तैर ना जाए। तो ये है सर्दी की पहली खिचड़ी, सर्दियों में ये बहुत बार खाई जाएगी। पापा मम्मा को थोड़ी बहुत कुछ shopping करनी थी, तो फिर हैवी सा लंच करने के बाद मैं और उदय पापा मम्मा के साथ मॉल आ गए। जैस्मिन को भी आना था लेकिन उसकी कुछ तबीयत ठीक नहीं थी तो उसने आराम करना बेटर समझा।
हाँ अच्छा लग रहा है।
लंबे लंबे कर लेने हैं, इतने इतने लंबे लंबे, फिर कोई तंग करेगा, फिर मम्मी आपको तंग करे, मम्मी को ऐसे।
ना ना मैं नहीं करना। आप आप कौन सी
<laughs> नानी जैस्मिन को पूछ रही कि तूने इतने बड़े बड़े नाखून किस लिए रखे हैं, किसी को मारने के लिए?
ने क्या बोला?
जैस्मिन ने कहा कि आप भी रख लो ताकि आपकी बेटी जब आपको परेशान करे तो आप भी उसको नाखून मारना। वाह जैस्मिन, क्या एडवाइस दी है तुमने।
मेरी बेटी बड़ी अच्छी थी, इसकी शादी को मैंने रहना नहीं।
हाय रब्बा।
ओहो रब्बा रब्बा मेरे यार, मैंने आपके साथ ही रहना, मैंने नहीं करानी शादी। आ जाऊँ मैं पिंड पिंड आ जाऊँ, मैं वही रहूंगी।
इधर नहीं आ जा आ जा, मैं अपने पास ही रखूंगी तेरे।
ठीक। किसका? वंशिका का?
हाँ बंसी के नाम है
ओ वंशिका, वंश
मासी बच्चों का नाम नहीं याद है नानी को।
हो मैनू अजकल शीशा बड़ा छेड़दा, नाले छेती गलबात नी नबेड़दा, करे नैण जे मिला के गुस्ताखियां, नाले ख्यालां वाली बुनती उधेड़दा।
देखो
गई नहीं
तो झंडू बाम लगा ले सोती बार, मेरे से ले लेना झंडू बाम।
है इधर भी।
दादी के नुस्खे, नानी के नुस्खे।
थोड़ा सिर पे लगाएगा, थोड़ा वो रख लेना कुछ सिर पे
हाँ हाँ, गले पे झंडू बाम लगा देना और नाक पे झंडू बाम लगा लेना, सिर पे भी लगा लेना और थोड़ा खा भी लेना।
हाँ यही बोलने लगी थी मैं, थोड़ा खा भी लूंगी।
स्टीम लेनी है, स्टीम लेना
देखा मैं बोलने वाली, देखा वही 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 जैसे बताया एग्जैक्ट जैस्मिन वैसे ही करने वाली है।
ये तो सवेरे को आराम आ जाएगा पूरा।
अभी मैं मम्मा पापा को लेके जा रही हूँ Salon.
सब अपने फार्म
इनको थोड़ा रिलैक्स करने के लिए, थोड़ा सा पैम्पर करने के लिए।
लेके जाए।
तो चलिए फटाफट से चलते हैं। हम जा रहे हैं विकी के Salon, वो Salon जिसके बारे में मैंने आपको अपने एक व्लॉग में बताया था।
हाँ ठीक है, रेडी रेडी।
Are you ready? चलो चलो चलो। And you guys stay here.
आपका इंटरेस्ट ही नहीं है कि मुझे भी ले जाओ थोड़ा पैम्पर करने। ठीक है,
तुझे पैम्पर करने लेके जाना, चलना है तूने? वो देखो वो देखो, हाँ कैसे छुपा रहे हैं मुंह।
देखो सुन,
तुमने चलना है?
पहले तो ऑफर नहीं किया, अब थोड़ी ना।
बोल दी नहीं,
मम्मा मैचिंग है ना बिल्कुल, वाह, तभी पहना मम्मा ने ये।
ये तो मैचिंग ही हो गई। और दो जोड़े और लाए घर पहनने को, अपनी पसंद करके ना।
खुश हो गए कल shopping करके।
सॉफ्ट भी है बेटा, चलने को बढ़िया, जितना बोलिए बोलिए नहीं अच्छी है।
मेरी माँ बेचारी चप्पल लेके खुश हो जाती है, और की लेना। शुरू में इंट्रोडक्शन तो देनी होती है और लेनी भी होती है। <laughs> उसके बाद नहीं, उसके बाद बड़े आराम से बैठा है। Let's go. Hi Vicky darling,
Hello, कैसे हो?
पकड़ अपने कस्टमर। आ जाओ। अच्छा टी टेन,
क्योंकि इनका फेशियल हेयर है ही नहीं तो इनको नीड नहीं है ब्लीच की।
हाँ कह रहे थे मेरे को वो करवाना है थ्रेडिंग में, क्या जरूरत ही नहीं है, वैसे तो है ही नहीं आपके फेस पे।
थ्रेडिंग अगर होगी तो उसको भी मैं चेक करके देख लूँगी, जो भी होगा कर दूँगी।
चेक करके देख लेना। ठीक है ठीक।
समाज की रीत है कि पेरेंट्स बेटों के पास ही रहते हैं, तो बेटे तो अपने पेरेंट्स के लिए सब कुछ करते ही हैं, लेकिन गाइस हम बेटियों को ऐसे बहुत कम मौके मिलते हैं कि हम अपने पेरेंट्स के लिए कुछ कर सकें। सो जब भी मौका मिले उस मौके को ग्रैब कर लीजिए और थोड़ा बहुत जो भी आप उनके लिए करना चाहें कर डालें, नेक्स्ट टाइम पे कभी ना छोड़ें। वैसे भी हम अपनी तरफ से उनके लिए कितना भी कर लें, लेकिन कभी कंपैरिजन नहीं कर सकते उन सब से जो पूरी उम्र उन्होंने हमारे लिए किया और आज भी वो हमारी फ़िक्र करते हैं। ये शेयर इसलिए किया ताकि हर बेटी को कह सकूं, do something for your parents. कुछ भी, जितना भी आपको ठीक लगे, उन्हें प्यार दीजिए, उन्हें कंफर्टेबल फील करवाइए, एक्सप्रेस कीजिए कि आप उनकी कितनी केयर करते हैं, क्योंकि दुनिया में सिर्फ यही एक ऐसा रिश्ता है जो बिना स्वार्थ के आपसे प्यार करता है।
मैंने ऐसा पता होता तो घर में होता है ना, वो मेरे दिया है ना आपने।
नहीं वो अपने आप करते हैं, वो करेंगे, उनका काम है। आप क्यों टेंशन ले रहे हो?
नहीं पता।
आप बस रिलैक्स करो, आपको रिलैक्स करने के लिए लाई हूँ मैं।
पानी ठीक है सर? हाँ ठीक है ठीक।
तो गाइस आज बन रही हैं एंकलियाँ और दाल। पहले चिमनी बंद कर दो, बहुत आवाज़ हो रही है। बन चुकी है दाल, माँ की दाल, बहुत ही टेस्टी होती है दाल। तो मेरी दोनों माएँ जो है वो किचन में लगी हुई हैं और मैं आराम से बैठी हूँ, मौज कर रही हूँ, इंजॉय कर रही हूँ, आराम कर रही हूँ। तो ये बन रही है चावल की एंकलियाँ यहाँ पे। जिनको नहीं पता, चावल के आटे से बनती है ये रोटी और माँ की दाल के साथ खाई जाती है। काम हो रहा है by this mom and by this mom. और अमरूद काटा जा रहा है यहाँ पे, फ्रूट काट रहे हैं, ठीक है काटिए, दरवाजा बंद कर दीजिए साथ में, ठीक है।
मैं काट रही हूँ बेटा, खाओ आप आप खाओ।
मतलब बैठे बैठाए मुझे खाना मिल रहा है, रिलैक्स कर रही हूँ, आराम कर रही हूँ। ये देखिए, this is the method, बहुत ही सिंपल। कटोरी के साथ डालते जाओ, पलटते जाओ और खाते जाओ, ठीक है मम्मा।
खाते जाओ, ठीक है।
ये मैं जा रही हूँ वापस अपने रूम में, शाम को वीडियो लाइव हो जाएगी आज। कौन सी वाली?
punjab वाली।
ओहो। मैंने मम्मा की एक सैलड मसाला की रेसिपी आपके साथ शेयर की थी, लेकिन मेरी माँ ने आते ही उसमें नुक्स निकाल दिया कि तूने ये ठीक से नहीं बनाया, क्योंकि मैंने पत्तों को धो के ड्राई नहीं किया था, एज it is उन्हें ग्राइंड कर लिया और वो मसाला थोड़ा लूज़ लूज़ बना था। तो आज फिर मैंने मम्मा को कहा कि चलो अब आप बना के दिखाओ कि कैसे बनाना है। तो एक मुट्ठी पुदीने के पत्ते और एक मुट्ठी लौंग मसाला के पत्ते। लौंग मसाला एक प्लांट होता है, उसके पत्तों की बहुत अच्छी खुशबू होती है। तो उन दोनों को लेके आपने धो के थोड़ा ड्राई कर लेना है, इतना ड्राई कि उनका पानी सूख जाए। पूरी रेसिपी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मैं आपको पूरा बनाते हुए दिखाती, लेकिन हुआ ये। गाइस अभी मम्मा काट रहे हैं सैलड। salad masala जो मैं आपको दिखाने की बात कर रही थी वो मम्मा ने ऑलरेडी रेडी कर दिया, मतलब मेरी वेट भी नहीं की। मैंने इनको बोला था हम वीडियो शूट करेंगे, इनको इतनी जल्दी होती है हर काम निपटाने की। तो जो पुदीना और जो लौंग मसाला के पत्ते होते हैं उनको हमने ड्राई किया, मतलब सुखा लिया थोड़ा सा, ताकि उनमें पानी बिल्कुल ना रहे। और उसके बाद इसमें डाली हमने हरी मिर्च और डाला नमक। मम्मा और क्या डाला है?
और लहसुन चार पांच का लिए
लहसुन, ठीक है, चार पांच कलियां लहसुन की और मिर्ची डाली है इसमें हरी, लौंग मसाला के पत्ते, पुदीना के पत्ते और नमक। तो चारों पांचों को मिला के हमने ड्राई बना दिया है। जो मैंने बनाया था थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म में बन गया था, क्योंकि मैंने उसका पानी ड्राई नहीं किया था पत्तों का। तो पत्तों को मैंने धो के ऐसे बना दिया था। इसका मम्मा ने पानी प्रॉपर ड्राई करके इसको बना दिया। ये सॉल्ट आपका महीनों तक खराब नहीं होगा, इसको आप जैसे मर्जी यूज कर सकते हैं।
नहीं, ये भी खराब हो गया।
अभी मम्मा दिखाएंगे आपको कि सैलेड में इसको मिला के कैसे आप खा सकते हो। बहुत ही टेस्टी लगता है, कुछ भी और इसमें डालने की जरूरत नहीं पड़ती।
हाथ धो लो साबुन से।
हाँ हाँ हाँ
मैंने हाथ धोए पहले, तब मैं सलाद बना रही हूँ। अभी इसको जो तुम हाथ से मिला दो चाहे चमचे से मिला दो, ये तो आपकी मर्जी है।
हाँ, मर्जी है। बस ऐसे सैलेड बनाना है, काटना है और ये जो मसाला हमने बनाया है सैलेड का, इसको हम इसके ऊपर डाल के, हम्म ये मम्मा ने इसमें बनाया था।
हाँ हाँ अब देखो, अभी डालूंगी ये ये डालूंगी बेटा।
मतलब मैं अंदर जैस्मिन के पास दो मिनट चली गई, आई तो ये सैलेड मसाला बन चुका था।
टेस्ट अलग हो जाएगा।
पुदीना की भी बहुत अच्छी खुशबू आती है और बहुत अच्छा टेस्ट आता है। लौंग मसाला के जो पत्ते होते हैं उनका भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है।
हाँ, ऐसे मिला लो, चाहे एक चमचे से मिला लो, आप अपनी मर्जी है। कम लगे
बस थोड़ा सा डाला हमने मसाला, ज्यादा डालने की जरूरत नहीं है।
हाँ,
तो जो पत्ते मम्मा आपने दिखाए थे उसमें कितना कितना नमक डाला आपने? हाँ, चार पांच चम्मच नमक के, मतलब नमक ज्यादा डालना है, थोड़ा सा डालना है इसमें सैलड में, लेकिन जो नमक आपने मिक्स करना है मसाला बनाते वक्त वो आपका चार पांच चम्मच नमक के, और जो पत्ते मैंने आपको दिखाए थे पुदीना और लौंग मसाला के पत्ते, उतना ही अमाउंट आपने लेना है।
चार पांच चमचे डाल दो। हाँ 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 हाँ
उसके बाद इसमें मम्मा ने कम से कम दस से बारह मिर्चें, है ना, दस से बारह हरी मिर्च इसमें डाली है, और लहसुन की कलियां चार पांच, जैसे मैंने आपको बता दिया पहले।
हाँ मिर्चा डाल
बढ़िया है।
बढ़िया बन गया।
तो ये बन गया सैलड, सैलड मसाला के साथ।
चकोतरा खट्टा है अपने, हाँ अपने होता है।
चकोतरा खट्टा, गलगल जैसे हम बोलते हैं ना, गलगल होती है, तो वैसे है, पर ये कोई और ही ब्रीड है।
हाँ हाँ,
वाह,
ये ऐसा निकलता है।
अच्छा, ये तो लाल है भाई।
मीठा होता नाले ये तो पहली बार खाएंगे हम।
हाँ मीठा है ये। देखना तुम लोगों ने, देखो जी, खा के टेस्ट करो जी। ऐसे खाएंगे इसको।
मीठा है।
स्पेस ट्रैवल, हमें खाने की जरूरत पड़ेगी।
हाँ
अब इतना खाना तो हम ट्रैवल यूज कर नहीं सकते कि हम फिफ्टी लाइट ईयर्स ट्रैवल कर सके इतने।
हाँ कर नहीं सकते। हाँ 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 वही था ना, मतलब क्योंकि ये बायोलॉजिकल बॉडी है, इसको एनर्जी चाहिए तो तभी जी पाएगी,
हाँ, उसी के लिए क्रायोजेनिक्स। हाँ हाँ, जी नहीं पाएगी फिफ्टी लाइट ईयर्स तक तो ये।
चल नहीं पाएगी, आगे कहाँ जाना है।
हाँ, तभी क्रायोजेनिक्स निकाल लें, फ्रीज कर दो बॉडी को, जब पहुंचने वाले होंगे तब जगा दो वापस।
हाँ
एग्जैक्ट अर्थ जैसा प्लैनेट केपलर अनाउंस करा गया है, डबल हमारे प्लैनेट का साइज है पर उसका।
नॉर्मल से अब नॉर्मल बात हो गई है कि वो आदमी पाँच मर गया था, मरे मरा समझो, तो पाँच सौ साल बाद जिंदा हो।
मरे ही मरा ही हुआ है वो अभी लीगली तो डेड ही है वो।
तो अपने पेरेंट्स के साथ मैंने बहुत अच्छा वक्त बिताया और उनसे दोबारा जल्दी मिलने की उम्मीद रखते हुए इस वीडियो का एंड करती हूँ। मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and stay healthy.